बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जो है होलसेल की प्रोडक्ट्स को फाइंड आउट करने का मेथड देखेंगे। जस्ट विया helium 10 के ब्लैक बॉक्स से हम होलसेल की प्रोडक्ट्स को कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। सो let's see कि ये आपको डैशबोर्ड helium 10 का नज़र आ रहा है और यहाँ पे लेफ़्ट साइड पे हम जाएंगे, होम के नीचे एक टूल है जिसका नाम है प्रोडक्ट रिसर्च के नाम से और यहाँ ड्रॉप डाउन का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और नीचे ब्लैक बॉक्स पे क्लिक कर देंगे। लाइक ये ब्लैक बॉक्स जो है इसका डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। अब हम फाइंड करने जा रहे हैं helium 10 की helium 10 के ज़रिए, helium 10 के ब्लैक बॉक्स के ज़रिए होलसेल की प्रोडक्ट्स को फाइंड आउट करने जा रहे हैं। यहाँ से सबसे पहले आपने मार्केट प्लेस ज़रूर चूज़ कर लेनी है, लाइक डॉट कॉम में ही रहते हैं और जो भी मार्केट प्लेस चूज़ करनी है सबसे पहले प्रायोरिटी अपने मार्केट प्लेस को देनी होती है। जिसमें जा जिस मार्केट प्लेस में आप फाइंड आउट करना चाह रहे हैं उस मार्केट प्लेस में आपने ज़रूर यहाँ पर एंटर कर लेना है, ठीक है, इसको नहीं भूलना। उसके बाद आपने क्या करना है कि ये प्रोडक्ट्स पे ही रहने देना है और नेक्स्ट आपने क्या करना है कि आपने कोई सी भी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है। लाइक that मेरा दिल है कि मैं बेबी कैटेगरी में सेलेक्ट करूँ और इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट पाकिस्तानियों की home and kitchen and after that देख लेते हैं जी पेट एंड चॉइस, ठीक है, चार, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे कि हमने फिर मंथली जो रेवेन्यू है वो मिनिमम टेन थाउजेंड रखना है आपने, टेन थाउजेंड, ओके। उसके बाद हम क्या करेंगे प्राइस, ठीक है, प्राइस आपने मिनिमम जो है वो फिफ्टीन डॉलर रखनी है और इसके अलावा रिव्यू काउंट जो है वो आप रख लें तकरीबन हंड्रेड रख लें, ठीक है, ये फिफ्टी प्रेफरेबल होते हैं वैसे। उसके बाद रिव्यू रेटिंग की बात कर लेते हैं तो रिव्यू रेटिंग बेसिकली फोर रख लेते हैं, यहाँ पे फोर एंटर किया। उसके बाद हम देख लेते हैं जी यहाँ पे small standard and large standard tier size select कर लिया। नेक्स्ट हम आ गए जी एडवांस फिल्टर में। जब एडवांस फिल्टर में आए हैं हम तो नीचे हमने ये देखा है B S R, B S R आप रख लें वन से ऑनवर्ड सिक्सटी थाउजेंड, ओके, सिक्सटी थाउजेंड हमने रख लिया। उसके बाद हम देख लेते हैं नंबर ऑफ़ सेलर्स जो हैं वो बेसिकली हम कितने रखेंगे, नंबर ऑफ़ सेलर्स आप रख लें तकरीबन मिनिमम फोर और मैक्सिमम जो है वो ट्वेंटी फाइव कर लें, minimum four and maximum twenty five onward. उसके बाद देख लेते हैं जी वेरिएशन, वेरिएशन मिनिमम फोर होनी चाहिए, ठीक है, और वेट जो है आप मैक्सिमम टू पॉइंट फाइव कर लें, टू पॉइंट फाइव, ओके।
two point five onward okay so उसके बाद ये फुलफिलमेंट आप कर लें एफ बी ए कर लें और एफ बी एम कर लें और साथ अमेज़ोन। और ये आपने, ये मैंने जो क्राइटेरिया सेट करवाए हैं, ये आपने इस तरह नहीं करना कि इन्हीं पे जस्ट रहना है, इनको चेंज करते रहना है, करते रहना और थोड़ा बहुत चेंज लिटिल बिट करके तो आपने प्रोडक्ट्स को फाइंड आउट करने की कोशिश करनी है। Let's move on, click on search and then after that you find multiple products from here. You you can see a multiple products here and uh, uh, like that uh, number of sellers इस प्रोडक्ट के फाइव हैं और इसकी प्राइस है ट्वेंटी थ्री। इसी तरह नंबर ऑफ़ सेलर्स जो हैं इसमें ट्वेल्व हैं और इसी तरह आपने देखना नंबर ऑफ़ सेलर्स जो है ना वो आ, हमने जितने रखे थे उन्हीं के मुताबिक ये प्रोडक्ट्स हमें नज़र आई हैं और साथ जो क्राइटेरिया हमने सेट किया था लाइक that हम देख लेते हैं जी। इस प्रोडक्ट की प्राइस है एटीन डॉलर और एटीन समथिंग डॉलर है और इसमें टेन सेलर है। अब हमने अगर नेक्स्ट ऑनवर्ड देखना है तो हम इसको क्या करेंगे, न्यू टैब में ओपन करेंगे और यहाँ पे आगे तो हमने डेफिनेटली इसका क्राइटेरिया सेट करना है अपने मुताबिक। अब क्राइटेरिया जो है वो होलसेल क्राइटेरिया जो है वो उसको आ, हम इस प्रोडक्ट पे सेट करेंगे। अगर तो क्राइटेरिया सेट हो गया तो then definitely good to go product होगी। फिर हम इस ब्रांड के साथ कांटेक्ट करेंगे, इसकी वेबसाइट को फाइंड आउट करके इससे कांटेक्ट करेंगे और हम कहेंगे हमें भी इतने पीस दे दें ताकि हम आपके साथ मी टू करके तो इसी प्रोडक्ट को सेल आउट करें। सो ये आज helium 10 के ज़रिए मैंने आपको बताया कि हम आ, किस तरह फाइंड आउट करते हैं। नेक्स्ट ऑनवर्ड इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप मैं हीलियम आ, ये होलसेल की प्रोडक्ट्स जो हैं ये हंटिंग सीरीज़ स्टार्ट की है और इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप मैं आपको गाइड करूँगी। सो ओके, अल्लाह हाफिज़।